आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज तक की अपनी सबसे ज़्यादा इजी, टेस्टी और 5 मिनट के अंदर पकने वाली मिक्स वेज की रेसिपी का वीडियो। नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है। तो भाई आज तक आपने जितने भी वीडियो देखे होंगे ना मिक्स सब्जी बनाने के, तो शायद ही इससे ज़्यादा सिंपल वीडियो आपको कोई मिला होगा। तो हम यहाँ पर लेंगे दो प्याज और इन्हें छील करके कर लेंगे बारीक बारीक कट। इसके बाद हम लेंगे दो शिमला मिर्च, इनके बीज निकाल लेंगे और इन्हें भी हम लंबाई में कर लेंगे कट बारीक बारीक, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ना वीडियो में सेम ऐसे ही। और फिर लेंगे एक गाजर, इसे अच्छे से छील लेंगे, धो लेंगे और जैसे मैं कट कर रही हूँ, अगर आपको पसंद हो तो आप भी सेम उसी तरीके से कट कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि लंबी लंबी जो स्लाइसेस है ना शिमला मिर्च की तरह, उसी शेप में कट जाएगी गाजर की भी। और अब लेंगे यहाँ पर आधा फूल गोभी। क्वांटिटी सब्जियों की आप घटा या बढ़ा सकते हैं जितनी आपको चाहिए। और फूल गोभी को टुकड़ों में तोड़ने के बाद हम गर्म पानी में अच्छे से धो लेंगे ताकि कोई गंदगी ना रहे। और फिर उसके बाद हम कर लेंगे कद्दूकस। बहुत ही सिंपल रेसिपी है भाई। और अब ले लेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और इसे भी कर लेंगे कद्दूकस। और अब जैसे कि हमारी सारी की सारी सब्जियां यहाँ पर कट हो चुकी हैं और कद्दूकस भी, तो चलिए करते हैं आगे की तैयारी। एक करछी लेंगे हम यहाँ पर रिफाइंड ऑयल और इसे होने देंगे गरम। और जब तक हमारा तेल गरम होगा तब तक हम एक कटोरी में ले लेंगे आधा चम्मच नमक, आधे चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर करके धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा ही चम्मच लेंगे किचन किंग। और अब इन मसालों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और जैसे तेल गर्म होगा तो इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ते। तो ये है सूखे हुए ड्राई पत्ते जिन्हें कि मैं स्टोर करके रखती हूँ। और यह है आधा चम्मच अजवाइन। बस जी गरम तेल में हम डाल देंगे ये सारे के सारे मसाले और इनके इमीडिएट बाद हम ऐड कर लेंगे सारी की सारी अपनी कटी हुई यहाँ पर सब्जियाँ। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, इतनी झटपट से तैयार होती है ना कि आप हैरान रह जाएंगे और खाने के बाद आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। एक बार आप ट्राई करके तो देखिएगा। भाई मौसम की सब्जियां हैं तो बनाते तो रहना चाहिए ना। तो बस जी लो फ्लेम में हम अच्छे से इन्हें कर लेंगे मिक्स। और जैसे ही ये मिक्स हो जाएंगी ना तो बहुत ज़्यादा देर तक हम नहीं पकाएंगे। मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इन्हें ढक करके रख देंगे लो फ्लेम में पकने के लिए नेक्स्ट चार से पाँच मिनट के लिए, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं, वरना ये हो जाएंगी ओवर कुक। और अब है ये पांचवा मिनट, यानी कि लो फ्लेम में भाप में पकते हुए सब्जी को पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारी फर्स्ट क्लास मिक्स वेज यहाँ पर हो चुकी है तैयार, जिसे कि हमने बनाया है झटपट से बिल्कुल सिंपल तरीके से। और ये देखिए कलर, वाओ, लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। अब चाहे तो आप इसे ब्रेकफास्ट में पराठों के साथ खाइए या फिर लंच या डिनर में रोटी के साथ। तो चलिए जी गैस को कर लेते हैं बंद और अपनी लंच की थाली करते हैं तैयार। तो आज की लंच की थाली में मैं सर्व कर रही हूँ गर्मा गर्म मिक्स वेज, गर्मा गर्म रोटी, प्याज और गुड़ के साथ। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये वीडियो, जिसमें कि हमने बनाई है बहुत ही मज़ेदार, लाजवाब, टेस्टी और हेल्दी मिक्स वेज, वो भी झटपट से, ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए जी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
तो आज का ये मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरे इस चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।